आपकी तालियों के जोश को सुनकर मुझे एक लतीफा याद आ रहा है एक गाने वाले थे उनके पडोसी को भी एक दिन जोश आ गया तो वो उनके घर आये और बोलने लगे कि सब आपका बाजा चाहिए थोड़ी दिर के बाद उनकी बीवी आई और बोली कि आपका तबला भी चाहिए तो जब वो जाने वाली थी तो गाने वाले ने पूछा कि सब आपके घर में कोई मैफिल है या कोई गाने का प्रोवाम है वो बोली नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है हम जरा जल्दी सोना चाहते हैं आज़ अज़ लीजिए पंजाबी के इस दोर से निकलें और फिर से आजाएं गजल के दोर में बहुत सी फर्माइशे हैं सबसे पहले दो गजलें पेश कर रहे हैं दोनों हम रदीफ गजले हैं चित्रा जी गा रहे हैं सुदर्शन फाकर के गजल और मैं गा रहा हूँ खौजा हैदर अली आतिश के गजल इश्क में घर पे जजबात ने रोने ना दिया इश्क में घर पे जजबात ने रोने ना दिया वरना क्या बात थी किस बात ने रोने ना दिया इश्क में घर पे जजबात ने यार को मने मुझे यार ने यार को मने मुझे यार सोने ना दिया रात भर ताले बेदार ने तूने ना दिया यार को मैंने मुझे यार ने पाप कहते ठेटे रोने से ना बदने में रखी आप कहते ठेटे रोने से ना बदलेंगे नसी उम्र भर आपकी इस बात ने रोने ना दिया वरना क्या बात थी इस बात ने रोने ना दिया इश्ग में घर बे जजबा दरे एक शब बुलबुले बेताब के जागे ना नसीब एक शब गुलबुले बेताब के जागे ना नसीब पहलुए गुल में कभी खारे सोने ना लिया यार को मैंने मुझे यार ने उन से मिलकर हमें रोना था बहत रोना था उन से मिलकर हमें रोना था बहत रोना था संगी ये वक्ते मुलाकात ने रोने ला दिया इश्क में घर से जदबात ने रात भर की दिले वे ताब ने बाते मुझसे रात भर की दिले वे ताब ने बाते मुझसे रन जो में नत के किर्फतार सोने ना दिया यार को मैंने मुझे आरने रोने वालों से कहो उनका आगी रोना रोने रोने वालों से कहो उनका आगी रोना रोने जिनको मजबूर ये हालात ने रोने दालिया इश्ग में घर पे जजबात ने रोने दालिया इश्ग में घर पे जजबात ने यार को मैंने मुझे यार ने इश्ग में घर पे जजबात ने यार को मैंने मुझे यार ने प्रवाँ प्रवाँ झाल प्रवाँ झाल झाल झाल